प्रस्तुत है मेट्रो मिरर newsdigest 28 मई 2023। सलकनपुर देवीलोक के भूमि पूजन में श्रद्धालुओं का आना परम सौभाग्य की बात, मुख्यमंत्री श्री चौहान। उनतीस से इकतीस मई तक विजयासन माता धाम सलकनपुर में होगा देवीलोक महोत्सव, मुख्यमंत्री ने की तैयारियों की समीक्षा। मानव जीवन का अंतिम लक्ष्य परमात्मा की प्राप्ति, मुख्यमंत्री श्री चौहान। मुख्यमंत्री ने बकतरा में एक करोड़ रुपए की लागत से सामुदायिक भवन बनाने की घोषणा की। मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना में 10 जून से सभी महिलाओं के खाते में डाली जाएगी राशि। मुख्यमंत्री सीहोर जिले के बकतरा में श्री सीताराम महायज्ञ में शामिल हुए। मुख्यमंत्री श्री चौहान 29 मई को स्ट्रीट वेंडर्स से होंगे रूबरू, लघु व्यवसायों से जुड़े लोगों की पंचायत में होगा कल्याण योजनाओं पर मंथन। पीएम स्वनिधि योजना में मध्यप्रदेश है देश में अव्वल। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने विमान से शिरडी जा रहे देवास के बत्तीस बुजुर्गों को दी शुभकामनाएँ, तीर्थयात्रियों से किया वर्चुअल संवाद। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने बरगद, अमरूद और करंज के पौधे लगाए। सत्यासी महिला उद्यमियों को मिला चार दशमलव साठ लाख का दो प्रतिशत ब्याज अनुदान। भोपाल में तीन सौ बावन एकड़ जमीन की लीज निरस्त होने के बाद प्रशासन ने कब्जा वापस लिया। जिला प्रशासन के अधिकारियों ने बताया कि भोपाल कलेक्टर आशीष सिंह के निर्देश पर जमीन का कब्जा प्रशासन ने वापस लिया है। यह जमीन सालों पहले गोकुलदास नाम की फर्म को घोड़े पालने के लिए लीज पर दी गई थी। दिल्ली में कांग्रेस नेताओं की बैठक अब उनतीस मई को, आगामी चुनाव पर बनेगी रणनीति। रेलवे कर्मचारियों यात्रियों के लिए बनाए पार्क, जिम पर भिखारियों का कब्जा, चार साल पहले हुआ था लोकार्पण। देवी लोक महोत्सव के लिए रंग बिरंगी रोशनी से सजाया गया देवी विजयासना का भव्य दरबार। ऐसी ही डेली अपडेट के लिए देखते रहिए newsdigest metromirror.com.